गुड इवनिंग। आज रिडॉक्स रिएक्शन में बेटा बात करेंगे बैलेंसिंग ऑफ रिडॉक्स रिएक्शन। इसके एक्चुअली दो मेथड हैं। एक तो आपका ऑक्सीडेशन नंबर वाला मेथड हो जाएगा और दूसरा मेथड जो है वो आपका कहलाता है हाफ सेल रिएक्शंस। ठीक है, तो हम स्टार्ट करेंगे हाफ सेल रिएक्शन से और एक एग्जांपल के थ्रू ही मैं आपको इसको समझाऊंगा। इसमें पहली हेडिंग आप डाल लीजिए इन एसिडिक मीडियम। हाँ, अभी समझ में आ जाएगा आगे क्या है, बट अभी आप ये हेडिंग डालिए इन एसिडिक मीडियम। तो सपोज मैंने आपको एक इक्वेशन दी, इसको हम पहले देख चुके हैं जब हमने चेंज इन ऑक्सीडेशन नंबर किया था ये इक्वेशन, इसको हम बैलेंस करने की कोशिश करेंगे। तो हमारे पास इक्वेशन हमें गिवन है K M N O four plus H two C two O four plus H two S O four, ठीक है, और ये आपको दे रहा है K two S O four plus M N S O four plus C O two plus H two O. Okay, ये हमारी रिएक्शन है जिसे हमें बैलेंस करना है। अब इसमें फर्स्ट स्टेप लिखिएगा, स्टेप वन। स्टेप वन आपका है बैलेंस, या एक मिनट, बैलेंस नहीं, पहले ये लिख लीजिए। स्टेप वन जो आपका है इसमें लिखिएगा राइट हाफ सेल रिएक्शंस। अभी बता रहा हूं हाफ सेल रिएक्शंस क्या हैं। राइट हाफ सेल रिएक्शंस करते भी जाएंगे और सीखते भी जाएंगे, स्टेप्स भी सारे सारे लिखते चलेंगे तो समझ में ज्यादा आसानी से आएगा। ठीक है, अब बेटा हाफ सेल रिएक्शन आपकी क्या होती है? हाफ सेल रिएक्शन आपकी दो तरह की होगी। एक आपकी कहलाएगी ऑक्सीडेशन हाफ। हाँ, किस रिएक्टेंट का किस प्रोडक्ट में ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो एक आपकी ऑक्सीडेशन हाफ और एक आपका रिडक्शन हाफ। अब आप कहेंगे सर ये कैसे पता चलेगा कि किसका ऑक्सीडेशन हो रहा है किसका रिडक्शन हो रहा है। अच्छा, यहां पे ये भी लिख लीजिए सेपरेटली, अलग अलग आपको करना है। तो आप ऑक्सीडेशन और रिडक्शन कैसे आपको बताया था, ऑक्सीडेशन नंबर से आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो यहां पर देखिए आपके जो वेरिएबल हैं वो Mn हो सकता है, ये कार्बन है और ये सल्फर है, H और O तो यहाँ पे फिक्स है। ठीक, तो Mn की ऑक्सीडेशन नंबर आपने कैलकुलेट किया, यहाँ प्लस सेवन आया। ये सब मैं आपको करा चुका हूं। यहाँ पे कार्बन का देखेंगे प्लस थ्री आएगा और सल्फर का प्लस सिक्स आएगा। इसी तरह से अगर आप सल्फर का देखें के टू एस ओ फोर में तो प्लस सिक्स आ रहा होगा, M N S O four में सल्फर का नहीं, एम एन का देख लेते हैं, एम एन हमारा प्लस टू है, सल्फर देखेंगे तो प्लस सिक्स आ जाएगा।
ठीक है, एम एन प्लस टू है, ओके। और एक्चुअली उसे हमने किससे देखा, S O four minus minus से चेक किया। यहाँ पे S O four minus minus का माइनस टू हो जाएगा ना, यस। और सी ओ टू में आप कार्बन का देखेंगे तो प्लस फोर, ठीक है। अब जरा चेंज देखिए, प्लस सेवन से एम एन जा रहा है प्लस टू पे, ये आपका क्या हो गया, बिल्कुल सही बात, रिडक्शन हो गया। तो अब जो आप इक्वेशन लिखेंगे या आप रिडक्शन हाफ की जो इक्वेशन लिखेंगे, रिडक्शन हाफ, ये समझ में आया रिडक्शन हाफ और ये क्या है, इसको आप कैसे लिखेंगे ये आपको दिखा रहा हूं। आप देखिए बुक में तो वो कहते हैं कि आप पॉजिटिव नेगेटिव आयन में कीजिए, लेकिन मेरा आपको सजेशन ये आप पूरा पूरा लिख दीजिए। K M N O four convert हो रहा है M N S O four में, बस ऐसे लिख दीजिए, ठीक है। ये आपकी रिडक्शन हाफ हो गई। अब ऑक्सीडेशन हाफ ढूंढिए। ऑक्सीडेशन किसका हो रहा है बेटा, जिसका ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज हो रहा होगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो कार्बन का इंक्रीज हो रहा है, प्लस थ्री से प्लस फोर जा रहा है, ठीक है, ओके। तो अब आपने कहा ऑक्सीडेशन हाफ की रिएक्शन कैसे लिखेंगे, तो आपने पूरा पूरा लिख दीजिए H two C two O four that gives you C O two. एक और मेथड है, आप इसको आयन में कन्वर्ट करके C two O four minus minus करके लिख सकते थे, बट बेटर ये है कि आप इस वे में हाफ सेल रिएक्शंस लिख लीजिए। आंसर एक ही आएगा, यस, ये ज्यादा आसान रहता है, हाफ सेल रिएक्शंस, ठीक है। तो पहला स्टेप सबको समझ में आ गया कि आपने क्या किया, पता किया कि किसका ऑक्सीडेशन हो रहा है, किसका रिडक्शन हो रहा है, किन किन कंपाउंड्स में हो रहा है, क्या चेंजेस आ रहे हैं, और उनको सेपरेटली रिडक्शन को जो रिड्यूस हो रहा है उसको लिख दिया और जो ऑक्सीडाइज हो रहा है उसको लिख दिया, ठीक है जी। चलिए अब स्टेप टू, स्टेप टू लिखिएगा। स्टेप टू कहता है आपका, आ, अब बेसिकली ये जो हमारी रिएक्शंस बन चुकी है ना, हाफ जो हाफ सेल रिएक्शंस बन चुकी हैं, इनको हम बैलेंस करेंगे, ठीक है। तो सेकंड स्टेप लिखिएगा, बैलेंस मेन एटम्स फर्स्ट। हाँ, अब मेन एटम का मतलब क्या है, except H and O. H और ओ को छोड़ के आप बाकी को बैलेंस करेंगे। अब मेन एटम बैलेंस करने का मतलब क्या है, जैसे आपने कहा सर हमारी पहली जो रिएक्शन थी K M N O four that gives you M N S O four, ठीक है। अच्छा, आप जरा डिफरेंस देखिए, यहाँ पे आपके पास ये एक आयन है S O four minus minus, ठीक। तो आप क्या कीजिए, यहाँ पर इसको ऐड कर दीजिए, दोनों एक साइड करना पड़ेगा ना, S O four minus two, plus K M N O four, that gives you M N S O four, और साथ में यहाँ पे के प्लस ऐड कर दूं तो ये मेरे मेन एटम बैलेंस हो गए। कौन कौन? के हो गया, चेक कीजिए जरा, के बैलेंस हो गया, ओके, और sulphate ion S O four minus two balance हो गया, ठीक है, एम एन भी बैलेंस हो चुका है। चलिए मैं थ्री लाइन खींच देता हूं जिससे आपको सेपरेट समझ में आए। कुछ बात समझ में आई? अच्छा, ये तो हमने फर्स्ट वाली रिएक्शन को बैलेंस कर लिया। हाँ, अभी दूसरी भी तो थी, ये रिडक्शन की थी, ऑक्सीडेशन हाफ, उसको कैसे देखेंगे? H two C two O four, इसमें मेन एटम कौन है? कार्बन है। ये रिएक्शन थी आपकी, ठीक है। अब कार्बन को बैलेंस कर लीजिए, कार्बन को बैलेंस करेंगे तो क्या आ जाएगा? यहाँ पे टू लिख दूं, अरे दोनों साइड कार्बन को बैलेंस करेंगे केवल, और किसी की चिंता मत कीजिए अभी, ठीक है। ऑक्सीजन और एच को अभी नहीं देखना है, बाकी सब बैलेंस होना चाहिए। तो आपने देखा यहाँ पे भी दो कार्बन हो गए, यहाँ पे भी दो कार्बन हो गए, ये इक्वेशन हमारी बैलेंस हो गई, ठीक है। तो ये हमारा स्टेप टू था। स्टेप टू समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं स्टेप थ्री। स्टेप थ्री कहता है balance oxygen, sorry oxygen atom by adding water molecule. पहले लिख लीजिए फिर बता रहा हूं। Balance oxygen atom by adding water molecules, ठीक है। अब ये कैसे होगा जरा देखते हैं। आपकी इक्वेशन फर्स्ट वाली जो थी वो आई थी S O four minus two plus K M N O four plus, that gives you M N S O four plus K plus, ठीक। अब जरा देखिए ऑक्सीजन कितने हैं आपके पास। लेफ्ट हैंड साइड पे एट ऑक्सीजन है और राइट हैंड साइड पे फोर ऑक्सीजन है, यानी डेफिशिएंसी है फोर की। तो आप क्या कीजिए, चलिए मैं डिफरेंट कलर से यहां लिख दूं, plus four H two O, ये हमने ऐड कर दिया, four H two oxygen balance हो गए, ठीक है। चलिए अभी एक और भी तो है, H, okay, H two C two O four gives you two C O two. Oxygen देखिए, ऑक्सीजन बैलेंस है, यहां पे फोर है, यहां पे भी फोर है, टू इंटू टू, ठीक है। तो इसमें कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है, यहाँ तो ऑक्सीजन बैलेंस्ड है तो कोई वाटर ऐड करने की जरूरत नहीं है। फाइन, तो ये हमारा स्टेप थ्री हो गया। तो स्टेप वन क्या था, हमने हाफ सेल रिएक्शन लिखी। स्टेप टू क्या था, हमने मेन एटम्स को बैलेंस किया एच और ओ को छोड़ के। फिर स्टेप थ्री क्या था, हमने ऑक्सीजन को बैलेंस किया एच टू ओ ऐड करके। जिधर भी कम है ऑक्सीजन उस साइड एच टू ओ, जितने कम है ऑक्सीजन एटम उतने एच टू ओ ऐड कर दीजिए। वेरी गुड। अब देखिए step four, step four, step four यहां पर जनरली क्योंकि हम एसिडिक मीडियम की बात कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन में दिया होगा आपको कि एसिडिक मीडियम या किसमें आप कन्वर्ट करेंगे, तो अभी मैं बात कर रहा हूं एसिडिक मीडियम की। तो in acidic medium balance hydrogen by adding H plus ions, ठीक है। जितने H की कमी है उस पे H plus ion add कर दीजिए। देखिए जरा क्या होगा, इक्वेशन लिख रहा हूं पहली वाली, SO4 minus two plus K M N O four, ये हमें दे रही थी M N S O four, यहां तक हमने बैलेंस कर लिया स्टेप थ्री में, प्लस के प्लस यहाँ पे आया था हमारे पास, और साथ में कितना था four H two, okay four H two O. अब जरा देखिए H को देखिए, H कहां पे है, H केवल यहाँ पे है, eight H, left hand side पे कोई H नहीं है, तो क्या करें, लेफ्ट हैंड साइड पे एट एच प्लस हमने ऐड कर दिया, ये हमारा एडिशन आ गया, ये स्टेप फोर है हमारा, ठीक है। चलिए अभी कहानी खत्म नहीं हुई, सेकंड इक्वेशन भी तो है, H two C two O four, ये आपको दे रही है two C O two, H कितने हैं, बिल्कुल सही बात, दो है, तो इनको भी आप यहां पे लिख दीजिए टू एच प्लस, हाइड्रोजन भी बैलेंस हो गए, बहुत बढ़िया। अब आपने हाइड्रोजन सारे एटम तो बैलेंस हो गए, लेकिन अब एक चीज बैलेंस करनी है वो है चार्ज, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप लिखिएगा, that is step five. Step five आपको कहेगा add electrons to balance charge, ठीक है जी, बिल्कुल। अब देखिए कैसे आएगा, eight H plus plus S O four minus two plus K M N O four, that gives you M N S O four K plus four H two O ठीक है जी। हाँ जरा इलेक्ट्रॉन देखिए, चार्ज देखिए, चार्ज यहाँ पर आपके पास एट ई पॉजिटिव हो गया है ना, ओके, और ये कितना हो गया, plus one E, O, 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 sorry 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 sorry, plus one E कहां से आ गया, minus two, minus two, minus two E, ठीक है। अच्छा इधर कितना है, वन ई, तो डिफरेंस कितने का आया, six minus one, five E का डिफरेंस आ गया, ठीक है। हाँ ये आप जहां जहां पे पॉजिटिव चार्ज है देख लीजिए कितने से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो एट माइनस टू सिक्स हो गया, सिक्स में से, अच्छा अब इसमें बहुत गलती होती है बेटा, पॉजिटिव चार्ज किधर है, लेफ्ट हैंड साइड में, रिएक्टेंट साइड में, तो इलेक्ट्रॉन आपके किधर ऐड होंगे, तो रिएक्टेंट साइड पे, तो प्लस फाइव इलेक्ट्रॉन ये ऐड कर दूं। अब देखो चार्ज भी बैलेंस हो गया, ये आपके सारे के सारे एटम भी बैलेंस हो गए, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और चार्ज भी बैलेंस हो गया। अच्छा सेकंड वाले को देखिएगा, सेकंड वाले में क्या होगा, आपने लिखा H two C two O four, that gives you two C O two plus two H plus, fine. अच्छा जी, इलेक्ट्रॉन किधर ऐड करें, <coughs> आपकी प्रोडक्ट साइड पे, ओके, तो प्लस टू ई, फाइन। चलिए इसको मैं रेड कलर से लिख दूं जिससे हमें समझ में आया कि हमने क्या इलेक्ट्रॉन है। ओके, मैं इसीलिए बार-बार बड़े आराम से ये स्टेप्स लिख रहा हूं जिससे आपको एक-एक स्टेप समझ में आए। नोट कीजिए, फिर आगे बात करते हैं। अब आप, अ, सारे एटम, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन और, अ, इलेक्ट्रॉन्स, मतलब इलेक्ट्रॉन मतलब चार्ज, इनको बैलेंस कर चुके। अब आपकी इक्वेशन में बेटा कहीं आपको इलेक्ट्रॉन नहीं दिखते ना, तो आपको इन इलेक्ट्रॉन को एलिमिनेट करना है, है ना। हाँ, तो स्टेप सिक्स है, step six, balance the electrons in both half cells. अरे एक ऑक्सीडेशन की है, एक रिडक्शन की है, तो एक में लेफ्ट हैंड साइड आएगा, दूसरे में राइट हैंड साइड आएगा, ठीक है। नंबर अलग अलग हो सकते हैं, जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं एक जगह, ओ हो हो हो, एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे बेटा फाइव नहीं होगा, ये कितना है, टू आएगा ना, सॉरी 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 सॉरी, ये टू आएगा, टू इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है, तभी तो बैलेंस होगी। हाँ, तो balance the electron in both half cells reactions.
and add. अब इसको समझना क्या करना है, आप फर्स्ट इक्वेशन जो है आपकी, ये ब्लू कलर से आपको दिखा रहा हूँ बेटा, ये वाली जो इक्वेशन है ना, इसको आप टू से मल्टीप्लाई कीजिए। ये बिल्कुल वैसे ही जैसे मैथ्स में आप करते थे ना, वेरिएबल को एलिमिनेट किया करते थे किसी एक वेरिएबल को। ओके, तो इसको हम मल्टीप्लाई कर लेंगे टू से और लोअर वाली को हम मल्टीप्लाई कर लेंगे फाइव से। ये बात समझ में आई? इससे क्या होगा, हमारे इलेक्ट्रॉन, बिल्कुल, तो मैं ये मल्टीप्लाई करके आपको दिखा रहा हूं, देखिए क्या आएगा। यहाँ पे मेरे पास आया ten electron plus sixteen H plus plus two S O four minus two plus two K M N O four, that gives you M N S O four. O, O, two से मल्टीप्लाई करेंगे, बिल्कुल सही बात है आपकी, plus two K plus plus eight H two O. Check कर लेना यही आ रहा है नहीं आ रहा है, ठीक है। अच्छा, और सेकंड वाली को आप मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से, तो five H two C two O four, that gives you ten C O two, five से मल्टीप्लाई करेंगे ना, plus ten H plus plus ten electron. और इन दोनों रिएक्शन को अब आप ऐड कर देंगे। जब आप इन्हें ऐड करेंगे तो आप देखेंगे ये इलेक्ट्रॉन यहां से गायब हो चुके हैं, ठीक है। अब आपके पास क्या बचा, जल्दीबाजी नहीं, जल्दीबाजी नहीं, सिक्सटीन एच प्लस, पहले पूरा पूरा लिखिए, एक बार पूरा पूरा लिखिए, बाद में आप जरूर जल्दी जल्दी कर सकते हैं। Plus two S O four minus two plus two K M N O four plus five H two C two O four, that gives you two M N S O four plus two K plus plus eight H two O plus ten C O two plus ten H plus. क्या ये आ रहा है? ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। अब देखिए ये टेन एच प्लस इधर से कैंसिल होके कितना रह जाएगा, सिक्स एच प्लस। बिल्कुल सही बात। अब ऐसे H plus नहीं रखेंगे तो H plus के लिए आप क्या करेंगे देखिएगा, ये H plus ऐड होगा SO4 minus two के साथ, ये बनेगा H2SO4, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास टू एस ओ फोर है, तो मैं क्या कर रहा हूं, plus SO4 minus two और यहाँ पे भी SO4 minus two, दोनों साइड मैंने ये ऐड किया। क्यों किया ये समझ में आ रहा है? क्यों किया ये समझ में आ रहा है? ये बेटा इसलिए किया कि ये सिक्स एच प्लस, ये six H plus in three S O four minus two के साथ कंबाइन हो जाए।
ठीक है, तो अब देखिए ये क्या बना मेरे पास, ये मेरे पास बना three H two S O four plus two K M N O four plus five H two C two O four. ये आपको देगा क्या, बहुत ध्यान से, two M N S O four. अब जब देखना बेटा, ये के प्लस है और ये S O four minus two है, तो ये आपको दे देगा के टू एस ओ फोर और प्लस साथ में आपके पास आ जाएगा एट एच टू ओ और प्लस साथ में आ जाएगा टेन सी ओ टू। कुछ बात समझ में आई? ओके, ये आपके पास हो गया, जो रिएक्शन आपको गिवन थी वो बैलेंस होके आ चुकी होगी। हाँ, अब ये हमारी बैलेंस्ड इक्वेशन है, चेक कर लीजिए एक बार, सबकी आई नहीं आई। Three H two S O four plus two K M N O four plus five H two C two O four, that gives you two M N S O four, K two S O four plus H eight H two O plus ten C O two. अब इसकी जो बड़ी, सबसे बड़ी प्रॉब्लम है बेटा, वो ये है कि इट रिक्वायर्स टाइम। बिल्कुल आप कहीं कोई गलती नहीं होगी अगर आपको स्टेप याद है, लेकिन ये बहुत सारा टाइम खाएगी, ठीक है। और स्कूल में जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको मिलेंगे, बड़े-बड़े क्वेश्चन, वो तो इसी मेथड से, अगर उन्होंने कह दिया कि इस मेथड से करना है तो भाई फिर इसी मेथड से करना होगा, उसमें कोई आपकी मदद नहीं कर पाएगा कोई। यही एक मेथड है, that's the standard procedure. NCERT में भी ऐसे ही दिया हुआ है, एनसीईआरटी में तो और इसे कॉम्प्लेक्स किया हुआ, उन्होंने पहले आयंस में कन्वर्ट कर, आंसर ऐसे ही आएगा, आंसर यही आएगा, ठीक है। यस, किसी तरह का कोई डाउट तो पूछिए। नेक्स्ट, आ, एक एग्जाम्पल के थ्रू ही करेंगे, लिखिएगा हेडिंग इन बेसिक मीडियम, ठीक है। अब भाई एसिडिक मीडियम का हमने मेथड देख लिया था, पहले हाफ सेल रिएक्शन बनानी थी, एटम को बैलेंस करना था, उसके बाद हाइड्रोजन ऑक्सीजन को छोड़ के, फिर उसके बाद ऑक्सीजन को बैलेंस करना था एच टू ओ ऐड करके, फिर हाइड्रोजन एच प्लस ऐड कर देने थे, उसके बाद चार्ज को बैलेंस करना था इलेक्ट्रॉन को ऐड करके और इलेक्ट्रॉन को रिमूव कर देना था, दोनों इक्वेशन को ऐड करके, तो हमारी Redox Reaction बैलेंस बन जाती है, ठीक है। अब बेसिक मीडियम में क्या होगा भाई, तो बेसिक मीडियम में पहला स्टेप सब कुछ सेम रहेगा, ठीक है। आ, पहला क्या आप ये कह सकते हैं कि एक बार आपको एसिडिक मीडियम वाली इक्वेशन बैलेंस करनी पड़ेगी, तो आप चाहें तो लिख लीजिएगा स्टेप वन। स्टेप वन जो है वो जितना कुछ हमने पहले किया वो सब है, balance equation in acidic medium.
ठीक है, balance equation in acidic medium. अब देखिए यहाँ पर S two O three minus two that gives you S O four minus two, ये मैंने आपको हाफ सेल रिएक्शन दी हुई है, ठीक है। इसको आपको बैलेंस करना है, इसको आपको बैलेंस करना है एसिडिक मीडियम में पहले, ठीक है। तो सबसे पहले किसको बैलेंस करेंगे? सबसे पहले सल्फर को बैलेंस करेंगे, ऑक्सीजन को छोड़ देना अभी। जल्दी से देखो क्या इक्वेशन बनेगी। S two O three minus two gives you two S O four minus two. ये समझ में आया? सल्फर बैलेंस हो गए, सारे एटम बैलेंस हो गए। अब किसको बैलेंस करना था? ऑक्सीजन को। ये तो स्टेप वन हुआ, ठीक है। पहला स्टेप ये हो गया कि हमने हाँ हाफ सेल रिएक्शन को बैलेंस करने जा रहे हैं। तो एक्चुअल में आपका स्टेप टू होगा ये, एटम को जहाँ पे हमने बैलेंस करना था, बिल्कुल ठीक। अब ऑक्सीजन को बैलेंस करना, कैसे बैलेंस करेंगे? एच टू ओ ऐड करके। देखो यहाँ पे कितने हैं? थ्री, और यहाँ पे कितने हैं? ध्यान से, जल्दीबाजी मत करना, फोर टू द एट है, <laughs> ठीक है। तो अब आप क्या करोगे, five H two O plus S two O three minus two, that gives you two S O four minus two. Check करो जरा, ऑक्सीजन बैलेंस हुए कि नहीं? लेफ्ट हैंड साइड की अगर आप बात करेंगे तो एच टू ओ में फाइव ऑक्सीजन मिल रहे हैं और ओ थ्री में थ्री ऑक्सीजन एटम, टोटल एट आपके पास हो गए, लेफ्ट और राइट बैलेंस हो गए। ये आपकी स्टेप टू हो गया। अब क्या करना है स्टेप थ्री में? स्टेप थ्री में हाइड्रोजन बैलेंस करना है। कैसे करेंगे? मैं आपको एक लाइन में भी दिखा सकता था बट उससे कंफ्यूजन हो जाएगा, मैं इसलिए स्टेप बाय स्टेप लिख रहा हूँ। S two O three minus two that gives you two S O four minus two plus ten H plus कर दूँ, तीन लाइन हुई, लेंदी नहीं है, बहुत आसान है। चलो अब देखो आगे बढ़े। <coughs> हाँ एच प्लस भी हो गया। अब क्या करना था? चार्ज बैलेंस करना है। चार्ज बैलेंस कैसे करेंगे? चार्ज बैलेंस करेंगे। ओके, तो चार्ज पहले देखना पड़ेगा ना, लेफ्ट हैंड साइड पे कितना है? Minus two. Left hand side पे माइनस टू है और राइट हैंड साइड पे प्लस टेन है, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड साइड पे माइनस टू और राइट हैंड साइड पे प्लस टेन, क्या करें? बिल्कुल सही बात आपकी, राइट हैंड साइड पे एट इलेक्ट्रॉन्स ऐड कर दें। मैं फिर से पूरा स्टेप लिख रहा हूँ, चिंता मत करो। Five H two O plus S two O three minus two, two S O four minus two plus ten H plus plus eight electron, ये फोर्थ स्टेप हो गया।
हो गई बैलेंस, ठीक है। ये एसिडिक मीडियम में बैलेंस हो चुकी है। हाफ सेल रिएक्शन की बात कर रहा हूँ, पूरी रिएक्शन नहीं, ऐसी दूसरी होगी उसको भी एक एक करके कर लीजिएगा। तो चार लाइनें होनी है आपकी। अब अभी मैंने आपको चार लाइनों में ऐसे दिखाया, बट जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप एक ही लाइन में एक के बाद एक, सबसे पहले आप एस को बैलेंस करेंगे, फिर आप एच टू ओ ऐड करेंगे। समझ में आ रहा है? जैसे मैंने यहीं पे आपको ऐड कर दिया, यहाँ पे मैंने कहा फाइव एच टू ओ ऐसे ऐड कर दिया। अब जब मैं फाइव एच टू ओ ऐड करूंगा तो मैं यहीं पे फिर टेन एच प्लस ऐड कर दूंगा, फिर यहीं पे मैं एट इलेक्ट्रॉन्स ऐसे ऐड कर दूंगा। ये फाइनल इक्वेशन मेरी एक ही लाइन में बन जाएगी। तो शुरू में आपको लगता है कि ये लेंदी है, बट जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप एक ही लाइन में इसको फटाफट लिख रहे होंगे। कुछ समझ में आया? चलिए बहुत बढ़िया। अब, अब समझिएगा कि जो बेसिक मीडियम है क्या है। तो बेसिक मीडियम में जो आपके पास H प्लस है ना, जितने H प्लस हैं, जितने H प्लस हैं, हाँ, उनमें OH माइनस ऐड कर दीजिए। एक साइड H प्लस होंगे, उनमें OH माइनस ऐड कर दीजिए। तो ये मेरा स्टेप टू आया बेसिक मीडियम के लिए। Add OH minus equal to H plus ions both side. ठीक है भाई, इक्वल के दोनों साइड अगर आप सेम चीज को ऐड कर रहे हो तो कोई चेंज आया नहीं। चलिए देखें जरा क्या हो जाएगा। फाइव एच टू, मैं फिर से पूरी इक्वेशन लिख रहा हूं। S two O three minus two, that gives you two S O four minus two plus ten H plus plus eight electron. अब मैंने इसमें ऐड किया टेन ओ एच माइनस और इधर भी टेन ओ एच माइनस। कुछ बात समझ में आई? अब देखो ये टेन एच प्लस और टेन ओ एच माइनस मिलके इसने मुझे दे दिया टेन एच टू ओ। आप अगले स्टेप में लिखिएगा, नहीं तो बाद में गड़-, गड़बड़ा जाएंगे। ठीक है, हाँ, यहाँ पे एक चीज का ध्यान रखना, दोनों साइड एच टू ओ हैं तो आपको अब बैलेंसिंग करनी पड़ेगी। तो फाइनल बैलेंसिंग कर लो। अब फाइनल बैलेंस्ड इक्वेशन ऐसे लिख देता हूं मैं। यहाँ पे मेरे पास हो गया ten O H minus plus five H two O. अच्छा, फाइव एच टू ओ तो नहीं होगा ना, यहाँ कैंसिल हो जाएगा। ओके रुको रुको, मैं पूरी इक्वेशन लिख के बता रहा हूँ। S two O three minus two that gives you two S O four minus two plus five H two O और प्लस एट इलेक्ट्रॉन। कुछ बात समझ में आई? मैंने आपको एक हाफ सेल रिएक्शन दिखाई, ऐसे ही अगर आपके पास दूसरी है तो आप दूसरी भी बैलेंस कर लें। ये समझ में आ गया? तो पहले आपको एसिडिक मीडियम में बैलेंस करना है, जब वो इक्वेशन बैलेंस हो जाए तो दोनों साइड जितने H प्लस थे उतने OH माइनस ऐड कर दीजिए।
भी एग्जाम्पल लेंगे तो और क्लियर होगा, इसको नोट कीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। प्रैक्टिस करा दे रहा हूं, एक एग्जाम्पल लिखिएगा, मैं आपको हाफ सेल रिएक्शन दे रहा हूं। देखिए प्रैक्टिस अगर आपकी हाफ सेल की हो गई तो दूसरी वाली भी उसी तरह से होनी है, बिल्कुल बैलेंस, ठीक है। तो मैंने आपसे कहा I two gives you I O three minus, इसको आपको बैलेंस करना, हाफ सेल रिएक्शन दी हुई है आपको, ठीक है। चलिए शुरू हो जाएगी। तो सबसे पहले क्या करेंगे, आई को बैलेंस करेंगे, बिल्कुल सही बात है। तो अगली इक्वेशन में नई लाइन में ही लिख रहा हूं जिससे आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। मैंने यहाँ पे बैलेंस किया, लिख दिया two I O three minus, लिख सकता हूं, ओके। अब नेक्स्ट जो मैं लिखूंगा, इसको बैलेंस करूंगा ऑक्सीजन को। ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए मैं क्या करूंगा, six H two O add करूंगा लेफ्ट हैंड साइड पे। ये बात समझ में आई? अच्छा, अब सिक्स एच टू ओ मैंने ऐड कर दिया, ऑक्सीजन मेरी बैलेंस हो गई। अब क्या करूंगा, H plus को बैलेंस करूंगा। तो अगली जो मेरी लाइन है वो मैं six H two O plus I two that gives you two I O three minus plus twelve H plus, क्या ये लिख दूं? ये देखिए स्कूल में जब ये आएगा तो आपको इस तरह से एक एक लाइन लिख के दिखानी पड़ेगी teacher को, तभी नंबर मिलते हैं। ये बड़े क्वेश्चन में आएगा, हाँ नंबर इसके ज्यादा होंगे, आधे एक नंबर पे नहीं आएगा, थ्री फोर मार्क्स जितने भी है वो डिपेंड करेगा teacher पर, ठीक है। और अब क्या करेंगे, ओ और एच भी बैलेंस हो चुके हैं, तो अब चार्ज को बैलेंस करना बिल्कुल सही बात है। तो चार्ज बैलेंस करेंगे तो देखिए क्या होगा, six H two O plus I two that gives you two I O three minus plus twelve H plus plus ten electron कर दूं, चेक कर लेना। ये आई ओ थ्री माइनस वन है लेकिन टू से मल्टीप्लाई हो रहा है तो माइनस टू यहां से आया और ट्वेल्व एच प्लस है तो ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व वहां का हो गया, टेन इलेक्ट्रॉन ऐड कर दीजिए, ठीक है जी, ओके। अब <clears throat> यहां पर ये जो H plus आ रहा है ना बेटा, ये प्रोडक्ट साइड आ रहा है, ये प्रोडक्ट साइड आ रहा है, आपको रिएक्टेंट में डालना है, या तो आप बेसिक मीडियम डालेंगे या एसिडिक मीडियम, ठीक है। तो आपको इसको कहां लेके आना है, यस, अगर आपका प्रोडक्ट साइड में H plus आ रहा है तो आप इसको OH माइनस ऐड कर दीजिए, ठीक है। तो क्या करेंगे, यहीं पे मैं ऐड कर देता हूं ट्वेल्व ओ एच माइनस और इधर भी ऐड कर दे रहा हूं ट्वेल्व ओ एच माइनस। कुछ बात समझ में आई? और ये आपकी इक्वेशन बन गई I two plus twelve O H minus gives you two I O three minus plus ये दोनों ट्वेल्व एच टू ओ हुआ और ये सिक्स एच टू ओ कम हो गया तो ये आपका आ गया six H two O plus ten electron. ये बनी मेरी इक्वेशन।
बैलेंस्ड इक्वेशन जो आपने ऊपर देखी थी, I two gives you I O three minus, कुछ समझ में आया? वहाँ पे आपके पास O नहीं था, वो कहाँ से आएगा? एच टू ऐड कर, एच टू जितना ऐड होगा H कहाँ से बैलेंस होंगे? H plus. अगर हैं तो भी उनको रहने दीजिए, वो मैं आपको H two C two O four में दिखा चुका हूँ पहले, ठीक है। तो ये मेरी बनी फाइनल बैलेंस्ड इक्वेशन। ये ध्यान रखिएगा, ये हाफ सेल के लिए है। अब दूसरा सेल जो होगा उसके लिए भी ऐसे ही करेंगे और फिर उसके बाद इलेक्ट्रॉन्स को इक्वेट करके एलिमिनेट कर देंगे ऐड, ठीक है। तो फाइनल बैलेंस्ड इक्वेशन ये आ गई। बिल्कुल बिल्कुल नोट कीजिए, कोई डाउट है तो बोलिए। अब बेटा इसको मैं आपको दिखा रहा हूँ कि एक लाइन में कैसे सॉल्व हो जाता है। मान लीजिए मैंने आपसे कहा सी आर प्लस थ्री ये कन्वर्ट हो रहा है C R O four minus two में। सबसे पहले हमें किसको बैलेंस करना है? सी आर को, तो सी आर तो बैलेंस है, दोनों साइड वन वन है, तो कोई चिंता की बात नहीं। अब ऑक्सीजन पे जाएँगे। ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर four H two O add कर दिया, ऑक्सीजन बैलेंस हो गई, चेक कर लीजिए, दोनों साइड फोर ऑक्सीजन आ चुकी है, बिल्कुल सही बात। अब आपको एच को बैलेंस करना है, तो आप क्या करेंगे, राइट हैंड साइड में एट एच प्लस आपने बैलेंस कर दिया, ठीक है। अब आप चार्ज को, ये ध्यान रखिएगा किसको किसके बाद बैलेंस करना, ऑर्डर ध्यान रखिएगा। अच्छा, अब आप देखेंगे प्लस थ्री इधर है और उधर माइनस टू और सिक्स इधर है, तो यहाँ पे आप प्लस थ्री इलेक्ट्रॉन ये ऐड कर दीजिए, चेक कीजिए जरा। अच्छा, अब मैंने आपसे कहा था कि प्रोडक्ट साइड में H plus आ रहा है, तो प्रोडक्ट साइड में H plus आ रहा है तो हम इसमें क्या करेंगे, okay eight O H minus को दोनों साइड हम ऐड कर देंगे, तो ये हमारे पास हो गया बेसिक मीडियम। क्लियर? चलिए, ये मेरे पास एट एच टू ओ बन गया, एट एच टू ओ और यहाँ पे फोर एच टू ओ है। अब मैं फाइनल बैलेंस्ड इक्वेशन लिख रहा हूँ, C R plus three plus eight O H minus gives you C R O four minus two plus four H two O plus three electron. Check करो जरा, ये अगर आपकी बन गई तो आपको ये कहानी समझ में आ गई। अब बेटा बात करेंगे नेक्स्ट मेथड की, ठीक है, Balancing redox reaction by oxidation number. ये नाम जो है ये आपकी एनसीईआरटी में दिया हुआ है, ऑक्सीडेशन नंबर मेथड, ठीक है। बट प्रॉब्लम ये है कि भाई पहले भी हमने जो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन चेक किया था, वो चेक किससे किया था? ऑक्सीडेशन नंबर से, ठीक। तो हमने इसका नाम थोड़ा सा चेंज कर दिया। वो एक मूवी आई थी ना, हेरा फेरी, याद है? तो हमने इस मेथड का नाम हेरा फेरी रख दिया। ये स्टैंडर्ड नहीं है, प्लीज आपको बता रहा हूँ, ये हमारी क्लास का नाम है हेरा फेरी। हेरा फेरी का मतलब होता है इधर का उधर कर लो, उधर का इधर कर लो, ठीक है। तो ये हेरा फेरी मेथड से हम इसको करेंगे। ये एनसीईआरटी में दिया हुआ है, नाम मैंने दे दिया बस। तो ये मत सोचिएगा कि कोई तरीका है कि हमने जो है याद कर दिया, एनसीईआरटी में दिया हुआ है। एनसीईआरटी से एकदम से आप पढ़ेंगे तो हो सकता है आपको ये क्लियर ना हो, बट मैं जो आपको मेथड बताऊंगा बहुत सिंपल है, ठीक। तो एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ सीधे सीधे आपके लिए। मान लीजिए मैंने आपसे कहा अमोनिया और ऑक्सीजन की रिएक्शन होके हमें मिल रहा है NO plus H two O, और इसे हमें बैलेंस करना है, इस इक्वेशन को हमें बैलेंस करना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इनका ऑक्सीडेशन नंबर चेक करना है। चलिए, तो नाइट्रोजन का देखिएगा, हाँ जी, नाइट्रोजन का, नाइट्रोजन माइनस थ्री और इधर आपका प्लस टू, फाइन। अच्छा, ऑक्सीजन का भी देखिए, ऑक्सीजन यहाँ पे जीरो ओ टू है और इधर है आपका माइनस टू। कुछ बात समझ में आई? ठीक है। अब चेक क्या करना है, ये बात मैं आपको पहले वैसे बता चुका हूं। आपने देखा ये जो चेंज आया, आपको चेंज चेक करना है। चेंज आया फाइव पर मॉलिक्यूल, ध्यान रखना पर मॉलिक्यूल चेक करना है, ठीक है। और दूसरे वाले में आपका जो चेंज आया वो कितने का आया, प्लस माइनस से मतलब नहीं है, चेंज निकालना है आपको, मैग्नीट्यूड निकालना है, ठीक है। देखिए यहां पे टू का चेंज हुआ, लेकिन टू इंटू टू यानी फोर पर मॉलिक्यूल आएगा। ऑक्सीडेशन नंबर में फोर का चेंज आया, आया तो जीरो से टू हुआ, टू का चेंज आया, लेकिन एक एटम में दो एटम है तो पर मॉलिक्यूल कितने का चेंज आ गया, फोर का। ये बात समझ में आई? बस ये जो चेंज है ना, ये हेरा फेरी कर दो, ये फाइव और ये फोर, ये इंटरचेंज कर दो। इंटरचेंज का मतलब क्या हो गया भाई, ये फाइव यहां लिखा आपने किसके आगे, ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ इंटरचेंज करना भाई। हाँ, एन एच थ्री में कितना हुआ था, फाइव हुआ था, तो एन एच थ्री के आगे लिख दो फोर और ऑक्सीजन के आगे लिख दो फाइव। ये हो गई हेराफेरी। कुछ बात समझ में आई? और यहां पे आपने लिखा एनओ और एच टू, अब इसे बैलेंस कर दो, जरा बैलेंस करके देखते हैं, ठीक है। ये फोर नाइट्रोजन है तो मैं यहां पे फोर लिख दूं। देखिए पहला स्टेप क्या है, ये समझ में आया? ऑक्सीजन में फोर का चेंज आ रहा था, वो किसको दे दिया, अमोनिया को, और अमोनिया में नाइट्रोजन में फाइव का चेंज आ रहा था, वो किसको दे दिया, ऑक्सीजन को। तो ये हेराफेरी हो गई इन चेंज नंबर की, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल। और एक चीज का ध्यान रखिएगा, ऑक्सीजन को लास्ट में काउंट कर दिया, ऑक्सीजन को सबसे लास्ट में काउंट कीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो पहले फोर एन ओ, अब किसको, हाइड्रोजन को बैलेंस कराएँ। हाइड्रोजन कितने हो गए, सिक्स, चेक करो। अब ऑक्सीजन देखो, ऑक्सीजन कितना आ गया, टेन इधर है, टेन उधर है, बैलेंस हो गई इक्वेशन। बस ये है हेरा फेरी मेथड, आप इसे ट्रिक कह सकते हैं, जो भी कहना चाहें। तो करना क्या है, फिर से ध्यान से, सबसे पहले आपको देखना है कि किसका ऑक्सीडेशन नंबर चेक हो रहा है, पर मॉलिक्यूल निकालना है। चलिए एक एग्जांपल और, एक एग्जांपल और, ठीक है, एक एग्जांपल और, F E two O three plus V O gives you V two O five plus F E O, ठीक है। हाँ जी, अब अगर आप यहाँ पे देखें तो Fe का ऑक्सीडेशन नंबर यहाँ पे प्लस थ्री आ रहा है लेफ्ट हैंड साइड पे, और राइट हैंड साइड पे प्लस टू है। क्लियर है? V को अगर आप देखें तो प्लस टू है, यहाँ पे आपके पास प्लस फाइव है। Fe को चेंज देखिए, Fe का चेंज कितने का है? चेंज तो है वन का, लेकिन दो एटम है, तो टू इंटू वन, टू पर मॉलिक्यूल का चेंज आ गया। टू पर मॉलिक्यूल का चेंज आया किसमें? Fe में, ठीक है। और अब जरा बात करें वीओ की, यहाँ पे देखो ओ, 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 वीओ से V two O five, VO से वी टू ओ फाइव, हाँ जी, यहाँ पे चेंज देखो टू से फाइव यानी थ्री का, क्या मल्टीप्लाई करूँ टू से? नहीं, क्योंकि हमें रिएक्टेंट को देखना है, रिएक्टेंट में तो एक ही वी है, रिएक्टेंट में तो एक ही वी है, ठीक है। तो ये नंबर क्या हो गया, थ्री पर मॉलिक्यूल, और ऊपर क्या नंबर हो गया, टू पर मॉलिक्यूल, ठीक है। अब क्या करें, थ्री लगा दें F E two O three के आगे। अरे हेरा फेरी है ना, यही तो नाम है उसका, यही इसलिए तो रखा नाम उसका। हाँ तो कर दो, जिसका नंबर जो चेंज आ रहा है वो दूसरे को दे दो, इधर का उधर, उधर का इधर। चलो तो यहाँ पे टू आ गया, ठीक। अब बैलेंस करें, वी तो बैलेंस है, हाँ एफ ई देखो, एफ ई, एफ ई कितने हो गए, सिक्स। चलिए मैंने बैलेंस करके यहाँ सिक्स ले लिया। अब कौन बचा, ऑक्सीजन। ऑक्सीजन देखो थ्री थ्री जा नाइन और टू इलेवन, फाइव और सिक्स इलेवन, बैलेंस है। ऑक्सीजन को लास्ट में चेक कर, तो देखिए दो लाइन में हो गया। ये आपका ऑक्सीडेशन नंबर का मेथड है और हमने इसको नाम दे दिया हेरा फेरी।
अब बेटा यहाँ पर ये बिल्कुल वही फर्स्ट वाली जो रिएक्शन हमने देखी थी जिसे हमने लॉन्ग मेथड से सॉल्व किया था, उसको हम आप हेरा फेरी मेथड से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। लेकिन यहाँ पर एक चीज का ध्यान रखिएगा, कभी भी आपको इस तरह की चीजें मिलें जहाँ पर आपके पास थ्री एलिमेंट्स के ऑक्सीडेशन नंबर वेरी कर रहे हो, जैसे यहाँ पे आप देखेंगे एक आपका एम एन वेरी कर रहा है, एक आपका सी वेरी कर रहा है और सल्फर वेरी कर सकता है, ये आपको पता है कि इनके वेरी कर सकते हैं, ठीक है। तो कभी भी थ्री मेन एलिमेंट्स अगर आपके मिल गए तो थ्री मेन एलिमेंट्स में ध्यान रखिएगा कोई ना कोई एलिमेंट ऐसा जरूर होगा जो वेरी नहीं कर रहा होगा, और जो वेरी ना कर रहा हो उसको सबसे लास्ट में बैलेंस करना है, बस रूल इतना है। ओके, मैंने क्या कहा आपसे, जो एलिमेंट का ऑक्सीडेशन नंबर वेरी ना कर रहा हो उसे लास्ट में बैलेंस करना, बस इतना ध्यान रखिए, बाकी सब कुछ सेम है, ठीक। तो अब देखिए क्या होगा, एम एन आपके पास प्लस सेवन आ जाएगा, चेक करो, H two C two O four, ये हम पहले कर चुके हैं बेटा, यहाँ प्लस थ्री आ रहा है, ओके, सल्फर प्लस सिक्स है, आ, यहाँ पे सल्फर प्लस सिक्स है, यहाँ पे सल्फर प्लस सिक्स है, एम एन प्लस टू है, ठीक है, कार्बन आपका प्लस फोर है, ये आ जाएगा। ओके, तो अब हमें किस पे कंसंट्रेट करना है ये ध्यान दो। एक तो हमें देखना है ये एम एन को, ठीक है, सल्फर में कोई चेंज नहीं आ रहा है, मैंने आपसे कहा था, तो आप इस सल्फर को अभी तो भूल जाओ, जिसमें चेंज आ रहा है बस उसका ध्यान रखो, सल्फर को अभी भूल जाओ, ठीक है जी। चलो अब चेंज देखें, चेंज जो है वो प्लस सेवन से प्लस टू आया, चेंज कितने का हो गया, फाइव का। चेंज कितने का हो गया, फाइव का। कोई डाउट तो नहीं है? अच्छा, अब जरा कार्बन को देखो, कार्बन में चेंज आया वन का, लेकिन कार्बन के दो एटम है रिएक्टेंट साइड पे, कार्बन के दो एटम हैं, तो ये आपका टू इंटू वन यानी कि टू का चेंज आया, ठीक है। अब टू किसको दोगे, किसके आगे लिखोगे टू, ये सोचो। हम्म, बस यही समझने वाली चीज है बेटा, हेरा फेरी करनी है, किसकी हेरा फेरी करोगे, अरे जिसमें कोई चेंज नहीं हो रहा उसकी मत कर देना, बिल्कुल। तो टू आप किसको दे दोगे, टू के एम एन ओ फोर को, समझ में आया। और फाइव किसको दे दोगे, five H two C two O four को, ठीक है। अभी इसकी चिंता मत करो, इसको H two S O four ऐसे ही लिखो, सब बैलेंस हो जाएगा, चिंता मत करो, ठीक है। आगे क्या लिखोगे, K two S O four plus M N S O four plus C O two plus H two O, ठीक।
अच्छा जी, अब किसको देखें? सबसे पहले Mn को बैलेंस करते हैं। तो आपके पास Mn2 है, यहाँ पर Mn2 करने के लिए मैं 2 लगा दूँ, चेक कर लो। अच्छा, अब K2 है, यहाँ पर K2 है, ठीक है, तो यहाँ पर तो 1 ही आएगा। अब जरा देखो SO4 ion आपको मिल गया, SO4 minus two, SO4 minus two मिल गया आपको, कितने हैं? राइट हैंड साइड पे SO4, ये आपका 1 plus two, SO4 minus two है। ये समझ में आ रहा है? बस यहाँ पे लिख दो three, three H two S O four. क्यों? अरे सल्फेट आयन कोई कहीं और है ही नहीं, सल्फेट आयन कहीं और है ही नहीं, तो इसको कहाँ से बैलेंस करोगे? एच टू एस ओ फोर से, ठीक है। चलो अब जरा चेक तो करो, बाकी ऑक्सीजन को चेक कर लो, हाइड्रोजन को चेक कर लो। फाइव टू ज़ा टेन और सिक्सटीन, ठीक है, सिक्सटीन हाइड्रोजन है, सिक्सटीन हाइड्रोजन है, यहाँ पे एट कर दूँ। Okay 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 okay, कहाँ चला गया, कहाँ चला गया, कहाँ चला गया, यहाँ पे एट कर लो, एट एच टू ओ आ गया, ठीक है। अब कौन बचा है? कार्बन बचा है आपका, कार्बन। हम्म, कार्बन को देखो, टेन कार्बन, टेन कार्बन आ गया। तो आपकी इक्वेशन बनी two K M N O four plus five H two C two O four plus three H two S O four, that gives you K two S O four plus two M N S O four plus ten C O two plus eight H two O. ये सी ओ टू बेटा, आ, हा, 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 एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, ओ ओ टू नहीं है, सी ओ टू है, ठीक है जी। हाँ, ऑक्सीजन चेक कर लो, ऑक्सीजन चेक कर लो लास्ट में, देखें एट यहाँ पे है, इधर कितनी है ट्वेंटी और इधर कितनी है ट्वेल्व, यहाँ पे कितनी है फोर प्लस एट, ट्वेल्व हो गई, ट्वेंटी और एट, बैलेंस है। ऑक्सीजन को लास्ट में चेक करना, ठीक है। तो इस तरह से आप इस मेथड से चेक कर सकते हैं। देखिए वहाँ कितना टाइम लगा था और यहाँ कितना कम टाइम लगा। बट स्कूल में अगर उसने कहा कि एसिडिक मीडियम या बेसिक मीडियम में आपको उस मेथड से चेक करना, तो आपको दिखाना पड़ेगा, शो करना पड़ेगा, क्योंकि नंबर ही उसके होंगे। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आए तो बिल्कुल आप इस मेथड को यूज कीजिए।
तो नेक्स्ट एग्जांपल में K2Cr2O7, H2CO2O4 और H2SO4 को रिएक्ट करके K2SO4, Cr2SO4 whole thrice और CO2 और H2O ये बन रहा है, इसे हमें बैलेंस करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर Cr का ऑक्सीडेशन नंबर चेक करते हैं, यहाँ पे प्लस सिक्स, ये मैंने आपसे कहा था इसको याद रखिएगा Cr2O7 वाला है ना, ओके। तो प्लस सिक्स आपने यहाँ पे कहा और राइट हैंड साइड पे Cr2 को देखिए तो ये आपका प्लस थ्री हो गया होगा। मैंने आपसे कहा था कुछ दिनों में रट जाएँगे। अच्छा चलिए मैं डिफरेंट कलर से आपको सी का दिखा रहा हूँ। कार्बन का, कार्बन का मैं यहाँ पे प्लस थ्री ले ले रहा हूँ H two C two O four में, अब तो बहुत जगह कर लिया, ठीक है। और सी ओ टू में प्लस फोर, अभी ऊपर से करते चले आ रहे हैं, कुछ दिन करेंगे तो रट जाएँगे, बहुत बढ़िया, ओके। और सल्फर को अगर आप देखेंगे तो सल्फर आपका बिल्कुल ये प्लस सिक्स में था और यहाँ पे भी प्लस सिक्स होगा, यहाँ पे भी प्लस सिक्स होगा, एसओ फोर है वो, ठीक है। तो उसमें तो कोई चेंज हो नहीं रहा है, सल्फेट आयन है, सल्फेट आयन ही रह रहा है, ठीक है। तो वहाँ तो प्लस सिक्स स्टेज में, तो सल्फर को हमें अभी चिंता नहीं करनी, तो सल्फर को हम भूल जाते हैं, सल्फर वाले हम नंबर ही यहाँ से गायब कर देते हैं, इससे हमें कोई कंफ्यूजन ना रहे। अब हमें देखना है कि भाई चेंज क्या हुआ। तो यहाँ पे अगर आपने देखा कि चेंज जो है आपको प्लस थ्री का दिख रहा है, ठीक है, लेकिन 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 K two C R two O seven है, तो पर मॉलिक्यूल चेंज अगर आप देखेंगे तो टू इंटू थ्री सिक्स का चेंज आ जाएगा, सिक्स पर मॉलिक्यूल। बस इसी चीज का ध्यान देना होता है बेटा, ये अगर आपने कमांड कर लिया तो फिर आपको कभी भी मुश्किल नहीं आएगी, ठीक है। तो भाई इसका जो हेरा फेरी वाला नंबर है वो सिक्स है, किसका, K two C R two O seven का। और H two C two O four, आ, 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 ना ना ना, यहाँ से ये सी ओ टू पे जा रहा है, ओके। ये नंबर आपका क्या है, ओके, वन का चेंज है लेकिन एटम आपके पास टू है, तो टू इंटू वन ये टू आ गया, बहुत ध्यान से, ठीक है। टू किसको मिलेगा, टू मिलेगा K two C R two O seven को, और सिक्स किसे मिलेगा, H two C two O four को, और साथ में हम अभी H two S O four लिख दे रहे हैं, ओके। बैलेंस करेंगे सल्फर को, K two S O four plus C R two S O four whole thrice plus C O two plus H two O, ये हमारे पास फर्स्ट आ गई इक्वेशन, ठीक है। हेरा फेरी करके हमने एक नंबर दे दिए, आ, बिल्कुल रिएक्टेंट साइड तो हमारे काफी चीजें बैलेंस हो चुकी हैं, बस एक सल्फर वाला H two S O four वाला बचा हुआ है, इधर तो बैलेंस हो चुका होगा। अब देखो, अब देखो यहाँ पर किसको बैलेंस करें, के को। के को जब बैलेंस करेंगे तो यहाँ टू लिख दूँ, अच्छा फिर सी आर टू को, सी आर टू को बैलेंस करेंगे तो यहाँ पे टू लिखना पड़ेगा, चेक कर लो भाई। चलो तो हमारे पास के बैलेंस हो गया, हमारे पास सी आर बैलेंस हो गया, आप कौन बचा, कार्बन, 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 कार्बन हमारे पास है ट्वेल्व, भाई कार्बन तो यही है, ट्वेल्व कार्बन यहाँ पे लिख दें, ठीक है। चलो कार्बन भी बैलेंस हो गया। अब कर लो हाइड्रोजन को बैलेंस, हाइड्रोजन कहाँ आया, अच्छा हाइड्रोजन से पहले हमें सल्फेट आयन को देख लेते हैं। सल्फेट आयन कितने हो गए, टू प्लस टू प्लस सिक्स हो गए। चेक करो, एट सल्फेट आयन है तो एट सल्फेट आयन कहाँ से मिलेंगे? Eight H two S O four से। यहाँ पे एट आ गया। इसका ध्यान रखना बेटा, एट वाले का H two S O four कैसे आया, क्योंकि सल्फेट आयन वहीं से आ रहे हैं। अब वो बात अलग है कि वो पोटेशियम के पास गए या क्रोमियम के पास गए, ठीक है, बिल्कुल, लेकिन आए तो H two S O four से ही, तो ये आपका एट आ गया। अब भाई किसको बैलेंस करें? हाइड्रोजन को। हाइड्रोजन कितनी होगी? चेक करो, हाइड्रोजन है कहाँ? एक ही जगह है, सिक्सटीन है। हम्म, नहीं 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 नहीं, सिक्स एच टू भी तो है, यहाँ भी है। ओहो हो हो हो, जल्दीबाजी नहीं, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी। Six H two plus eight H two, तो फोर्टीन आ गया बेटा, ठीक है। ओके, यहाँ पे हम लिख देते हैं फोर्टीन एच टू। अब इसे बैलेंस करें, चलो एक बार फिर से लिख देता हूं मैं, two K two C R two O seven. देखो इस तरह की चीजें आएंगी, जल्दीबाजी में गड़बड़ मत करना। या या eight H two S O four, यहाँ पे two K two S O four plus two C R two S O four whole thrice plus twelve C O two plus fourteen H two O. अब देखो यार, ये तो सब टू से कैंसिल हो जाएंगी, कर लोगे ना? ओके, डिवाइड बाई टू, तो ये टू से कटा, यहाँ पे थ्री आया, यहाँ पे फोर आया, यहाँ पे वन आया, यहाँ पे भी वन आया, यहाँ पे सिक्स आया और यहाँ पे सेवन आया। तो ये बनेगी आपकी रिएक्शन। फाइनली बैलेंस रिएक्शन आपकी आएगी K two C R two O seven plus three H two C two O four plus four H two S O four, that gives you K two S O four. भाई फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए ना, बाकी अगर सब जगह इवन है तो आप टू से डिवाइड कर सकते हैं। यस, जो कोफिशिएंट है वो फ्रैक्शन में ना हो तो बेटर है। जब आप इक्वेशन लिखते हैं, ये, ये नहीं कि आप उसको थ्री और फोर से मल्टीप्लाई करके लिख रहे हैं, फिर वो तो नहीं बनेगी ना, कोई गलती नहीं होती उसमें, लेकिन, अ, आपका लिखने का जो तरीका है वो क्या है? यस, लोवेस्ट नंबर में सबके सब, ठीक है। चलिए जी, कितनों की ये आ गई। अब बेटा, अ, जैसे अभी मैंने आपको बताया एसिडिक मीडियम या, अ, बेसिक मीडियम ना, कई बार, अ, आपको क्वेश्चन में मिलेगा Redox Reaction in desired medium.
तो बोले सर अब इसका क्या मतलब है? तो ये मैं आपको ऐसे बता चुका हूँ क्योंकि ये एकदम से टर्म आएगा तो आप कंफ्यूज ना हो, इसलिए बता रहा हूँ। डिजायर्ड मीडियम का मतलब होता है कि आपको जैसे नॉर्मली आपको इक्वेशन बैलेंस करना सिखाया गया वैसे आप रिएक्शन बैलेंस कीजिए। अगर आपके पास H प्लस रिएक्टेंट साइड में बच रहा है, अरे एसिडिक मीडियम में ही तो करनी थी ना, तो अगर आपका H प्लस रिएक्टेंट साइड में आ गया, ठीक है, तो आपको कुछ नहीं, आपने कहा सर ये एसिडिक मीडियम है। क्यों? क्योंकि रिएक्टेंट साइड पे H प्लस आया यानी एसिड दे रहा होगा, है ना, तो वो आपका क्या हो गया, एसिडिक मीडियम हो गया, ठीक है। बट अगर आपका H प्लस प्रोडक्ट साइड पे आ गया, तो अभी अभी मैंने आपसे कहा था अगर आपका H प्लस प्रोडक्ट साइड पे आ गया तो आप क्या करेंगे, दोनों साइड OH माइनस को ऐड कर देंगे, ठीक है। तो जब आप दोनों साइड OH माइनस को ऐड करेंगे तो H2O तो आ जाएगा प्रोडक्ट साइड पे, ठीक है। हाँ, चाहो तो लिख लो, after adding OH minus both side. और रिएक्टेंट साइड पे क्या गया होगा, रिएक्टेंट साइड पे आपका OH माइनस आ गया होगा। तो अगर रिएक्टेंट साइड पे OH माइनस आ रहा है, इसका मतलब ये आपका क्या हो गया, बेसिक मीडियम। क्लियर? तो कोई, अ, डिजायर्ड मीडियम से कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ना है, मेथड वही है, सब कुछ वही करना है। पहले एसिडिक मीडियम में सॉल्व कर लो। एसिडिक मीडियम भी क्यों याद रखना है, स्टेप आपको पता है ना। सबसे पहले क्या करना है, मेन एटम को बैलेंस करना है। मेन एटम को बैलेंस कर लिया, फिर ऑक्सीजन को बैलेंस करना। ऑक्सीजन को कैसे बैलेंस करना है, एच टू ओ ऐड करके। फिर H को बैलेंस करना है, H को कैसे बैलेंस करना है, H प्लस ऐड करके। आप सेल रिएक्शन में ये सब ऐड करते चलिए, ठीक है। और लास्ट में चार्ज को बैलेंस करना है। तो इस तरह से आप इनको सॉल्व कर सकते हैं। और बाकी अगर आपको हेरा फेरी मेथड मिल जाए तो फिर बात ही क्या, कुछ मेंशन नहीं किया गया तो हेरा फेरी मेथड लगाइए, फटाफट कीजिए, काम खत्म। तो आज यहाँ पे कंप्लीट करते हैं बेटा। नेक्स्ट क्लास में आ, करेंगे बैलेंसिंग ऑफ डिसप्रोपोर्शनेट रिएक्शन।